आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी, चटपटा और healthy नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये प्रोटीन और विटामिन से भरपूर है, फुल ऑफ न्यूट्रिशन है। बच्चों के लंच बॉक्स में दीजिए और अगर आप वेट रिड्यूस करना चाहते हैं तब भी आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक मिक्सिंग बोल ले लिया है। इसमें एक कप सूजी डाल देंगे। मैंने यहाँ पर मोटी वाली सूजी ली है, आपके पास जो भी सूजी हो आप इसमें वो यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें तीन चौथाई कप यानी कि आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा दही डाल देंगे। यहाँ पर मैंने घर का ताज़ा दही यूज़ किया है। अगर आपके पास इसकी जगह छाछ है या लस्सी जिसे बोलते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। और इसके साथ ही इसमें तीन चौथाई कप ही पानी डाल देंगे। यहाँ पर मैंने ताज़ा पानी का यूज़ किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन सबको। यहाँ पर हमने इसे मिक्स कर लिया है और अब इसे ढक करके रख देंगे ताकि सूजी इसमें अच्छे से फूल जाएगी। अब हम इसके लिए एक तड़का तैयार कर लेंगे। तो मैंने गैस पर एक पैन रख दिया है, इसमें दो चम्मच oil डाला है। जैसे ही oil हल्का सा गर्म हो गया है, इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे और एक छोटी चम्मच सरसों डाल देंगे और इसको तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये कि ये चटकने ना लग जाए या जब तक क्रैकल ना होने लगे। ये देखिए, इस तरीके से सरसों इसमें अच्छे से क्रैकल हो चुकी है यानी कि चटकने लग गई है। तो मैं इसमें यहाँ पर आधा प्याज डाल दूंगी जिसे हमने बारीक काटा हुआ है। इसके साथ ही इसमें एक हरी मिर्च डाल देंगे बारीक कटी हुई। ये बहुत ज़्यादा तेज़ वाली हरी मिर्च नहीं है। और साथ ही इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक काट कर या फिर कद्दूकस करके डाल दीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप यहाँ पर प्याज ना डालें, बिना प्याज के भी ये जो डिश है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अब इसमें मैं यहाँ पर तकरीबन वन फोर्थ कप मटर डाल रही हूँ। यहाँ ताज़े मटर मैंने यूज़ किए हैं और साथ ही आधी गाजर को बारीक काट कर डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आपको सब्जियों को बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ सौते करना है। गैस का फ्लेम हमने मीडियम टू हाई रखा हुआ है और एक मिनट के लिए हमने इन्हें अच्छे से सौते किया है। और अब इसमें मैं यहाँ पर आधी शिमला मिर्च डाल दूंगी जिसे हमने बारीक काटा हुआ है। और इसके साथ ही इसमें एक चौथाई कप फूल गोभी को कद्दूकस करके ले लिया है। आजकल ये सभी सब्जियां बहुत अच्छी सीज़न की आ रही हैं, फ्रेश सब्जियां हैं। अगर आप इसे अपनी डाइट में लेते हैं तो ये बहुत फ़ायदा करती हैं और बच्चे जो आसानी से सब्जियां नहीं खाते हैं, अगर उन्हें इस तरीके से रेसिपी में सब्जी डाली जाए तो वो बहुत ही ज़्यादा शौक से खा लेते हैं। और अब मैं इसमें यहाँ पर एक चौथाई का पत्ता गोभी डाल रही हूँ जिसे हमने बारीक काटा हुआ है। इसको भी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, लग रहा है ना कितना कलरफुल ये मिक्सचर। जितना कलरफुल है उतना ही आपकी हेल्थ के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अब इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, साथ ही आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, एक छोटी चम्मच चाट मसाला डाल देंगे और एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जैसे मैंने यहाँ पर अपनी मनपसंद सब्जियाँ डाली हैं, अगर इसमें से कोई भी सब्जी आपके पास नहीं है तो आप उसे स्किप कर सकते हैं या अपनी मनपसंद कोई सब्जी इसमें डाल सकते हैं या इसमें से कोई सब्जी हटा भी सकते हैं, ये बिल्कुल आपकी चॉइस है। इन सब सब्जियों को एक मिनट के लिए सौते किया है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे, सब्जियों का क्रंच बरकरार रहे, बस उतना ही पकाना है।
तो बस गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम इसे गैस से नीचे उतार लेंगे। गैस से नीचे उतारने के बाद अब मैं इसमें यहाँ पर ये पनीर को कद्दूकस करके डाल रही हूँ। तकरीबन एक चौथाई कप पनीर डाला है। पनीर में प्रोटीन बहुत होता है और वैसे भी बहुत हेल्दी है, तो ये समझ लीजिए कि कंप्लीट मील आपकी तैयार हो रही है। अगर आप बच्चों को सुबह नाश्ते में ये दे दें या खुद भी सुबह नाश्ते में खाएं, तो अगर आप वेट रिड्यूस करना चाहते हैं तो आप अपने टारगेट को अचीव कर सकते हैं और बच्चों के हिसाब से भी ये बहुत हेल्दी है। ये हमारी स्टफिंग तैयार हो चुकी है और अब हम यहाँ पर सूजी को देख लेते हैं। ये देखिए सूजी इसमें अच्छे से फूल चुकी है, इसने सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब मैं इसमें यहाँ पर बस थोड़ा सा नमक डाल दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक हम थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि हमने स्टफिंग में भी डाला है और क्योंकि ये मिक्सचर अभी काफ़ी गाढ़ा हो चुका है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दूँगी। यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप पानी लिया था, उसमें से मैंने थोड़ा सा ही डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें ये सारी वेजेस का मिक्सचर डाल देंगे जो भी हमने तैयार किया है, सबको यहाँ पर हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए ये हमारा बैटर तैयार हो चुका है। यहाँ पर मैंने ये सैंडविच मेकर ले लिया है जिसमें हम ब्रेड के टोस्ट बनाते हैं, तो आज मैं इसी में ही नाश्ता बनाने वाली हूँ। अब हम दोनों साइड इसके हल्का सा घी या ऑयल लगा देंगे और ये जो हमारा सूजी और सब्जियों का मिक्सचर है इसे हम दो भागों में बांट देंगे। रफली देखिए मैंने इस मिक्सचर में से आधा छोटे बोल में डाल दिया है और अब इसमें हम एक पैकेट इनो फ्रूट सॉल्ट डाल देंगे। इससे नाश्ता काफ़ी फ्लफ़ी और सॉफ्ट बनेगा। आप चाहें तो यहाँ पर इसकी जगह पर बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, पर वो आधी छोटी चम्मच ही डालें। इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि ये अच्छे से एक्टिवेट हो जाएगा और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी तैयारी आप रात को ही पहले से करके रख सकते हैं। बस इनो आप तभी डालें जब आपको नाश्ता बनाना हो, यानी कि नाश्ता बनाने से जस्ट पहले आप इनो डालें और उससे ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनता है। और अब इसमें से हम तकरीबन डेढ़ करछी भर करके बैटर हम इसमें डाल देंगे और इसे बिल्कुल इवनली इस तरीके से फैला देंगे बिल्कुल एजेस तक। और अब इस सैंडविच मेकर को हम बंद कर देंगे और अब हम इसे डायरेक्ट गैस फ्लेम पर रखेंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे नीचे से अच्छे से सिकने देंगे। और तकरीबन एक मिनट बाद जब आपको लगे कि नीचे से अच्छे से सिक गया होगा तो हम इसे पलट देंगे और दूसरी साइड से भी हम इसे एक मिनट के लिए ही लो टू मीडियम फ्लेम पर सेक लेंगे। बीच में खोलकर आप इसे चेक कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से अभी ये पूरी तरह नहीं पका है तो हम इसको अच्छे से गोल्डन मार्क्स आने तक सेक लेंगे। और ये देखिए कुछ ही देर लगी है और दोनों साइड से देखिए सैंडविच अच्छे से तैयार हो चुका है। ये बिना ब्रेड का सैंडविच है। देखने में बच्चों को लगेगा कि आपने इसे ब्रेड के साथ बनाया है, लेकिन ये सिर्फ आप और हम ही जानते हैं कि हमने इसे वेजिस और सूजी के साथ बनाया है। और ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। जितना देखने में बढ़िया लग रहा है ना, खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी है और हेल्दी तो बहुत ही ज़्यादा है। तो बस इस तरीके से हम सभी सैंडविच बना करके तैयार कर लेंगे और इतने बैटर से आपके छः सैंडविच बन करके तैयार होंगे। और ये देखिए इस तरीके से आप बस कुछ मिनटों में ही ये नाश्ता बना करके तैयार कर सकते हैं। सबसे बढ़िया बात यह है कि इसकी तैयारी आप पहले से ही सारी रात को करके रख लीजिए। बस सुबह आप इस मिक्सचर में इनो डालें और इस नाश्ते को आप मिनटों में बनाकर तैयार कर सकते हैं। चाहे सुबह आप कितने भी बिजी हो, लेकिन हेल्दी नाश्ता आप मिनटों में बनाकर तैयार कर सकते हैं। और अगर आपके पास ऐसा सैंडविच मेकर नहीं है तो आप इस तरीके का फ्राई पैन ले लें और इसको हम हल्का सा पहले घी से ग्रीस कर लेंगे या फिर ऑयल लगा लीजिए और इसमें एक कड़छी भर के बैटर डालेंगे और इसे इस तरीके से फैला देंगे और इसे ढक देंगे और ढककर हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। और ये देखिए, जब ये नीचे से हल्का सा सिक गया है, ऊपर से ड्राई हो चुका है, तो हम इसके ऊपर भी थोड़ा सा घी लगा देंगे और इसे पलट देंगे। और ये देखिए, थोड़ी ही देर में जब ये नीचे से भी अच्छे से सिक गया है तो ये देखिए हमारा नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। तो किसी भी तरह से बनाइए, टेस्ट सेम आएगा। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब ये नाश्ता बनकर तैयार होता है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। मैंने इसे सर्व किया है टमाटो केचप और साथ ही धनिया पुदीना की चटनी के साथ। और ये देखिए, मैं आपको काट के दिखा रही हूँ अंदर से कि कितना ज़्यादा फ्लफ़ी और एकदम बढ़िया बना है ये नाश्ता। तो फ्रेंड्स, मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ, इसका टेस्ट बेहद शानदार है। आप भी इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आपके अपने चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आप मुझे कहाँ से, कौन से देश से देखते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस तरीके से आपसे जुड़ करके मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.